आपका स्वागत है वापस एक बहुत बड़ी education News से रिलेटेड। तो सबसे पहले खबर निकल के आ रही है jee और neet से रिलेटेड। तो जैसा आपको पता है कि कुछ ही दिनों में jee और neet के एग्ज़ाम्स होने वाले हैं। वहीं पे जो हमारे shiksa mantri हैं उनका कहना है कि 24 घंटों में 18 लाख एडमिट कार्ड डाउनलोड हो चुके हैं। इससे पता चलता है कि स्टूडेंट किसी भी कीमत पर परीक्षा देना चाहते हैं। तो ये हमारे मंत्री जी का कहना है। तो आपकी क्या राय है? मतलब कोई पागल आदमी तो है नहीं कि यार चलो एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लिया, बट आपकी क्या राय है, आपको exam देने हैं या नहीं देने हैं? तो इन्होंने कुछ मतलब बोला है कि अगले महीने होने जा रही neet और jee neet परीक्षाओं को जहां एक तरफ पोस्टपोन करने की मांग तेज हो रही है, वहीं दूसरी तरफ केंद्रीय shiksa mantri रमेश पोखरियाल निशंक निशंक का कहना है कि स्टूडेंट किसी भी कीमत पर परीक्षा देना चाहते हैं। तो देखो ये लोग बोल रहे हैं कि जो स्टूडेंट है वो किसी भी इसमें देना चाहते हैं परीक्षा और देने के लिए वो सोच रहे हैं। बट एक बात बताओ, अगर ये लोग गारंटी नहीं ले रहे, अगर कोई बंदे को कोरोना हो जाता है किसी स्टूडेंट को और वो मर भी जाता है या फिर उसको एडमिट वगैरह या फिर उसको बे, बेड वगैरह नहीं मिलता, जैसा आपको पता है काफ़ी सारा सीन हो रहा है, तो क्या ये सही रहेगा या गलत रहेगा? प्लीज़ इसमें कमेंट डाउन करके बताएं और हमारे मंत्री जी को अपने ट्विटर में टैग करें और कम से कम उन्हें ये बात बताएं कि भाई कोई भी स्टूडेंट ये नहीं चाहता कि भाई उनका मृत्यु हो। exam तो हर कोई देना चाहता है, बट कोई स्टूडेंट ये नहीं चाहता कि उनकी मृत्यु हो। अगली बड़ी खबर निकल के आ रही है गांव में रह रहे छात्रों के लिए स्पेशल क्लास। जो आपको पता है कि कोई कोई क्लास नहीं हो पा रहा, नेटवर्क इशू हो रहा है, कहीं पे इंटरनेट नहीं पहुंचता, कहीं पे नेटवर्क नहीं पहुंचता, तो उनके लिए सेंट्रल यूनिवर्सिटी ने क्रैश कोर्स तैयार किया है जो 28 अगस्त पे टीवी पर प्रसारित होगा। तो जानते हैं इसको पूरे तरीके से। तो लॉकडाउन के दौरान देश भर में कॉलेज यूनिवर्सिटी में ऑनलाइन क्लासेस से जरिए सिलेबस पूरा किया गया, लेकिन इस बीच कई स्टूडेंट ऐसे थे जो सुदूर क्षेत्रों में रहते हुए ऑनलाइन एजुकेशन के लिए संसद जुटाने में असमर्थ थे। यही वजह थी कि बड़ी संख्या में स्टूडेंट क्लास अटेंड ही नहीं कर पाए। देश भर की सेंट्रल यूनिवर्सिटी के फैकल्टी मेंबर्स मिलकर इन स्टूडेंट के लिए एजुकेशन कंटेंट तैयार कर रहे हैं। ये कंटेंट केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय के प्रोजेक्ट स्वयं प्रभा के जरिए प्रसारित किया जाएगा। इस कैंपेन के तहत सेंट्रल यूनिवर्सिटी ने फैकल्टी ने कुल 300 घंटे के लेक्चर रिकॉर्ड किए हैं। आईआईटी मद्रास को इस कैंपेन का कोऑर्डिनेटर बनाया गया है। संस्थान का संस्था का दावा है कि 28 अगस्त से फैकल्टी द्वारा तैयार किए गए लेक्चर्स का प्रसारण शुरू हो जाएगा। यह लेक्चर खास तौर पर ग्रामीण इलाकों में रह रहे स्टूडेंट को ध्यान में रखते हुए तैयार किया गया है। तो ये अच्छी खबर निकल के आ रही है। अगर आप ग्रामीण में रहते हैं, गाँव में रहते हैं और आपके पास नेटवर्क नहीं आ पा रहा तो आप इजीली मतलब ले ले सकते हैं लेक्चर ऑनलाइन पढ़ ऑनलाइन नहीं पढ़ सकते तो टीवी में जैसे डीडी नेशनल हो गया, ये सब में वो प्रसारित होगा।
तो वापस से बड़ी दूसरी खबर निकल के आ रही है हमारे shiksa mantri जी से रिलेटेड। तो shiksa mantri पर भड़के स्टूडेंट बोले, अपनी वेबसाइट पर पोल करके देख लीजिए, पता चल जाएगा कितने बच्चे परीक्षा देना चाहते हैं। तो ट्विटर में काफ़ी लोग ने इनको बोला कि भैंस की डेट आप एक बार खुद की जो वेबसाइट है जहाँ पे आप एडमिट कार्ड वो कर रहे हो उसमें एक बार पोल तो कर लो कि भाई exam देना चाहते हैं या exam पोस्टपोन करो या exam नेक्स्ट ईयर दे दो। तो ये बंदों ने क्या बोला कि मतलब ऐसा कुछ इन्होंने जवाब नहीं दिया और बस हो गया, जवाब नहीं दिया, जैसे इग्नोर कर रहे हैं, बात ही नहीं सुन रहे और बोल रहे हैं कि भाई बच्चों का मन है। तो ये अलग ही अलग ही स्वैग में है हमारे shiksa mantri. तो अगर बंद हो जाए, पेपर ना हो तो अच्छी बात है, क्योंकि आपको पता है पर डे का सत्तर हज़ार आ रहा है, सिक्सटी थाउजेंड आ रहा है, तो काफ़ी सारी दिक्कतें आ रही है। बढ़ते यूपी से रिलेटेड तो ये भी एक education News है। यूपी लोक सेवा आयोग ने जारी किया शेड्यूल, 22 से 26 सितंबर के बीच दो शिफ्ट में होगी परीक्षा। तो ये लीजिए, यूपी में भी परीक्षा होने वाली है जो यूपी एसएससी रहता है। फॉर एग्जांपल देखो, आप जैसे महाराष्ट्र में, तो आपको मैं समझा देता हूँ। तो महाराष्ट्र, अ, महाराष्ट्र पब्लिक सर्विस रहता है, जैसे यूपीएससी पूरे अपने इंडिया के लिए रहता है, वैसे यूपीपीएससी मतलब जो गवर्नमेंट exam रहेगा, स्टेट गवर्नमेंट एग्ज़ाम्स रहेंगे यूपीएससी वहाँ के रिलेटेड, जैसे पुलिस भर्ती वगैरह वगैरह। तो सबके exam भी पिछले 2019 में नहीं हुए थे, तो ये सब 22 से लेकर 26 सितंबर के बीच होंगे। तो अच्छे है। और इसके लिए करीब, करीबन 6320 कैंडिडेट सेलेक्ट हुए जो पहले exam देंगे और मतलब उसके बाद वाले exam भी और ऐसे करके देंगे। सिर्फ 364 पदों की भर्ती के लिए 6320 लोग exam देने वाले हैं और इसकी दो शिफ्ट में परीक्षा होगी, मतलब साथ में नहीं होगी। तो अभी देखते हैं इसके ऊपर भी क्या कोई राय है कि नहीं, क्या कैसा है। अभी स्वास्थ्य शरीर स्वास्थ्य स्वस्थ दिमाग, दिल्ली के सरकारी, सरकारी स्कूल के बच्चों की शारीरिक गतिविधियों के लिए यूट्यूब चैनल शुरू। तो ये नॉर्मल खबर है कि यू ओपन किया गया है नॉर्मल गवर्नमेंट उन बच्चों के लिए, लेकिन उनके पास फ़ोन वगैरह ही नहीं रहेगा तो भाई यूट्यूब चैनल का क्या मतलब। जेल प्रहरी बनने के लिए देश भर से आवेदन। तो भाई मध्य प्रदेश में जेल प्रहरी के लिए 226 पदों के लिए पीईबी को मिले तीन लाख छः हज़ार एट हंड्रेड एटी थ्री आवेदन। नवंबर के पहले हफ्ते ऑनलाइन कराएँगे exam. तो आप देख सकते हो कि एक जेल प्रहरी परीक्षा का आयोजन करने के लिए कितने लोगों ने फॉर्म भर दिया है ऑनलाइन, और सिर्फ 226 लोगों के लिए एक्चुअल में ये है, मतलब अभी तक आवे है खाली सीट है। तो ये थी कुछ आज की बड़ी खबरें। हमारे चैनल से ऐसे ही जुड़े रहे और कमेंट डाउन करके जरूर बताएँ कि हमारे shiksa mantri का दिमाग कैसा चल रहा है। तो जय हिंद, वंदे मातरम।